हलो दोस्तों, आज का पोज है हमारा व्रिक्षासना ट्री पोज, जैसे पेड बहुती स्टेबल होते हैं और स्ट्रॉंग होते हैं, उसी तरह से यदि हम यह आसन करते हैं, तो हमें फिजिकली और मैंटल स्टेट में एक बैलन्स मिलता है अब कौन नहीं कर सकता है यहासन, जो लोगों को इंजरी यार फिजिकली हो चुकी है, नीज, लेग और हिपस की और जो लोगों को वर्टी को और मैुक्रीन का इशो होता है, वो अवयड करें और चोड लोग hips और knees की में arthritis हैं वो लोग बिल्कुल भी ना करें यह आसन को तो चले हम start करते हैं यह आसन को वन फिट का distance रखके हमें properly straight खड़े होना है shoulders relax रहने चाहिए दोनों हातों को नेचे के तरफ straight body के पास रखना है और right hand को हमें कमर पे रखना है और left leg को हमें fold करना है ताकि हमारा knee और thigh outside में rotate हो और फिर जो है right leg के inner thigh में touch होना चाहिए तो नीचे के तरफ point straight होना चाहिए west line straight होने चाहिए और दोनों हातों को हम नमशकार मुत्रा में रखना है और यदि आप comfortable हैं तो दोनों हातों को extend करके ऊपर के तरफ रखना है और आखों का focus एक point पे होना चाहिए और six counts तक breathe करिए relax और आप तीरे तीरे हातों को नीचे लेके आए हाथ की hip से fit को नीचे रखना है अराम से काफे सारे लोग होते हैं जिनको एक पैर पे खड़े होना मुश्किल होता है initially तो हम wall का support भी ले सकते हैं तो हम back support भी ले सकते हैं और side में भी support ले सकते हैं benefits of rikshasana leg, hips, back, core, arm और shoulder को strengthen करता है और बहुत ही अच्छा stretch देता है यह आसन करने से lung का capacity बहुत बढ़ता है तो lungs efficiently use होते हैं यह आसन करने से awareness और concentration बढ़ता है body का और क्योंकि एक hip opener है तो core muscles का engagement होता है उसका impact internal organs में पढ़ता है तो यह infertility issues के लिए और hormonal imbalances के लिए बहुत ही अच्छा होता है वीडियो कैसा रगा comment section में ज़रू बताइए like share subscribe करिए thank you